Hi guys, welcome back to TriDev Investment Lab. तो गाइस आज मैं आपके साथ एक बेस्ट स्टॉक डिस्कस कर रहा हूं, जो कि मैंने करीब पंद्रह दिन पहले ये स्टॉक दी थी, जो कि सेवेंटी सिक्स रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था और इसने जो है अभी नज़दीकी में ये हंड्रेड रुपीज़ का हाई बनाया है। तो गाइस आप समझ सकते हैं पंद्रह दिन में काफ़ी अच्छी रिटर्न्स दे चुका है और आने वाले समय में भी अच्छी रिटर्न्स की उम्मीद नज़र आ रही है। सिनेरियो काफ़ी अच्छी बनती नजर आ रही है, जो कि मैं आपको चार्ट पर डिस्कस करूँगा और इसकी फंडामेंटल भी मैं आपके साथ क्लियर कराने वाला हूँ, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहें। आइए जानते हैं वो कौन सा स्टॉक्स है। उससे पहले गाइस अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इस तरह के वीडियो जो मैं आपके लिए रेगुलर लेकर आते रहता हूँ वो सबसे पहले आपको मिलते रहेंगे। और गाइस इसी तरह के स्टॉक्स पाने के लिए आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप हमें टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है, यानी कि अपने टेलीग्राम के चैनल का लिंक दे रखा है, जो कि और मैंने उधर से अपना WhatsApp नंबर भी दे रखा है। अगर आपको कोई पर्सनल मैसेज हो तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। तो गाइस आइए जानते हैं वो कौन सा स्टॉक्स है जिसमें कि पोटेंशियल बन रही है। तो गाइस जिस स्टॉक के बारे में आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ उस स्टॉक का नाम है IRFC, यानी कि Indian Railway Finance Corporation Limited, यानी कि एक फाइनेंशियल कंपनी है जो कि 1986 में ये इनकॉर्पोरेट हुई थी। अगर बात करें इसकी प्राइस की तो गाइस जैसा कि मैंने आपको बताया अभी ये 98.7 रुपीज़ पर ट्रेड कर रहा है और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 6.80% से पॉजिटिव देखने को मिल रही है। ये B S E N S E दोनों में ट्रेड करता है। और इसकी अगर बात करेगा इस पोटेंशियल की तो फिलहाल पहले देखते हैं इसकी जो है फंडामेंटल्स क्या हैं। तो इस स्टॉक की मार्केट कैप देखें तो one lakh twenty nine thousand thirty eight crore की मार्केट कैप, जो कि एक बहुत ही बड़ी यानी कि लार्ज कैप कंपनी नजर आ रही है। और इसकी डेप्थ की बात करेगा तो आप फिलहाल इसे आप फोकस ना करें तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि एक फाइनेंशियल कंपनी है तो गाइस ये आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे ही। फिर भी आप मैं आपको कंफर्म कराऊँ तो ये four lakh six thousand four hundred forty three crore की इसकी डेप्थ है। फिफ्टी टू वीक हाई आप देख सकते हैं वन हंड्रेड फोर का और फिफ्टी टू वीक लो आप देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर का, यानी कि जैसा कि मैंने आपको बताया हंड्रेड यानी कि वन हंड्रेड फोर का इसने हाई बनाया है और अभी नाइन्टी एट पॉइंट सेवन पर ट्रेड कर रहा है। वो भी गाइस सिनेरियो मैं आपको कंफर्म कराऊंगा क्यों यहाँ पे अभी चल रहा है। तो गाइस हाई इसने, चलिए मैं आपको चार्ट पे कंफर्म कराऊंगा। फिलहाल इसके स्टॉक्स, इसका जो है फंडामेंटल देखते हैं। स्टॉक पी की बात करें तो 21.3 का देखने को मिल रहा है। इस स्टॉक की बुक वैल्यू देखें तो 36.5 का, जो कि बुक वैल्यू से देखें तो गाइस काफ़ी ऊपर ट्रेड करता हुआ स्टॉक देखने को मिल रहा है। फिर भी गाइस इस स्टॉक में काफ़ी अच्छी पोटेंशियल नजर आ रही है। स्टॉक पी के अनुसार गाइस कंपेयर करें इसके इंडस्ट्री पी से, जो कि 13.5 है, इससे आपको स्टॉक ओवर वैल्यूड जोन में देखने को मिल रहा है, यानी कि अभी देखें तो काफ़ी हाई प्राइस के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। स्टॉक की अगर डिविडेंड की बात करें तो कंपनी ये जो है 1.49% की जो है डिविडेंड भी प्रोवाइड करा रही है, यानी कि आने वाले समय में काफ़ी अच्छी आप डिविडेंड से भी प्रॉफिट बना सकते हैं। और इस स्टॉक में गाइस फेस वैल्यू देखें तो टेन रुपीज़ है, यानी कि आने वाले समय में एक स्प्लिट की चांसेस नज़र आ सकती है। आगे बढ़ते गाइस इस स्टॉक की अगर आर ओ सी की बात करें तो five point three two percent की और आर ओ ई देखें तो फोर्टीन पॉइंट सेवन परसेंट की नज़र आ रही है, जो कि काफ़ी हद तक बहुत ही अच्छी नज़र आ रही है।
प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो 86.4 परसेंट की प्रमोटर्स होल्डिंग नजर आ रही है। एफ आई होल्डिंग की बात करें तो 1.14 परसेंट की है। डी आई होल्डिंग की बात करें तो 1.63 परसेंट की नजर आ रही है। और पब्लिक होल्डिंग यानी कि रिटेल इन्वेस्टर जो है 10.9 परसेंट की होल्डिंग बनाते नजर आ रहे हैं। काफ़ी अच्छी होल्डिंग देखने को मिल रही है। कैश की बात करें तो कंपनी के पास ten thousand seven hundred ninety four crore की करोड़ की कैश अवेलेबल है और इस कंपनी ने पिछले लास्ट ईयर में one thousand nine hundred sixty crore की डिविडेंड प्रोवाइड की थी। प्लेस परसेंटेज की बात करें तो कंपनी की कोई भी शेयर गिरवी देखने को नहीं मिल रही। प्रॉफिट ग्रोथ फिलहाल माइनस में देखने को मिल रहा है और सेल्स ग्रोथ जो है 15.3 परसेंट से देखने को मिल रही है पॉजिटिव में। तो गाइस काफ़ी अच्छी सिनेरियो इस स्टॉक की फंडामेंटल के थ्रू नजर आ रहा है। तो गाइस फंडामेंटली लग कहें तो गाइस ये लगभग स्टॉक स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है। तो आइए चार्ट पे देखते हैं क्या सिनेरियो इसकी बन रही है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए नहीं। तो गाइस अगर इसकी बात करें तो आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने जो इसका वन डे का कैंडल लगा रखा है और आप फोकस कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया 104 का हाई बनाया है और हाई बनाने के बाद जो है पिछले दिन ही गाइस वन डे कैंडल के साथ पिछले दिन ही इसने हाई क्रिएट किया और काफ़ी नीचे आकर इसने क्लोजिंग दी, यानी कि लगभग 92 के आसपास इसने क्लोजिंग दी। और आज की अगर बात करें गाइस तो आज गैप डाउन ओपनिंग हुई स्टॉक में, आप देख सकते हैं थोड़ी गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली है, थोड़ा स्टॉक नीचे भी गया, लेकिन इसमें बायर्स इतने ज़्यादा हावी हो रहे हैं कि ये जो है काफ़ी ऊपर स्टॉक अभी देखने को ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। इसमें पोटेंशियल की उम्मीद नजर आ रही है। वन डे कैंडल के साथ देखेगा तो काफ़ी बड़ी कंसोलिडेशन भी स्टॉक में दिखी है और फिर से ये निकला है। तो गाइस काफ़ी समय की अगर बात करें गाइस तो इसमें बड़ी पोटेंशियल के बाद आप देखें तो गाइस इसमें बड़ी कंसोलिडेशन के बाद स्टॉक निकला और हाई प्राइस को ब्रेक करता हुआ भी अभी ये ट्रेड देखने को मिल रहा है। तो गाइस यहाँ जो एक रेसिस्टेंस था इसको ब्रेक करने के बाद और इसको रिस्पेक्ट करता हुआ भी थोड़े समय के लिए स्टॉक में डाउन ट्रेंड नजर आए, यानी कि थोड़ी बीरिश कैंडल नजर आई और फिर से ये मूव करता नजर आ रहा है। तो गाइस जो इसका हाई प्राइस है 104 का, अगर ये ब्रेक करता है तो एक बड़ी उछाल स्टॉक में देखने को मिल सकती है आपको और फिलहाल कहें तो अभी पोटेंशियल नज़र आ रही है। तो अगर आप बाई करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आप अभी छोटी क्वांटिटी के साथ एंटर कर सकते हैं। अगर ये 104 का जो रेसिस्टेंस है हाई वाला, अगर उसको ब्रेक करके निकलता है तो आप इसमें और भी बड़ी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। अगर गाइस होल्ड करने की बात करें तो आप थोड़ा समय के लिए होल्ड करते हैं, लगभग वन मंथ के लिए भी अगर होल्ड करते हैं तो अच्छी प्रॉफिट इसमें बना सकते हैं। अगर आप लंबे समय के लिए भी होल्ड करना चाहते हैं तो ये स्टॉक आपके लिए बेटर हो सकती है। तो आने वाले समय में ये जो है काफ़ी अच्छी रिटर्न्स आपको ये प्रोवाइड करा सकता है। सो गाइस आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड ज़रूर करें और इसे वॉच करते रहें, जैसे ही मूवमेंट मिलती है आप इसे बाई कर सकते हैं। सो गाइस मैं यहाँ पे कोई बाई सेल का रिकमेंडेशन नहीं कर रहा, आपको अपने एनालिसिस के साथ ही स्टॉक को बाई करनी है। बस मैं आपके लिए नॉलेज पर्पज़ के लिए वीडियो लाया था, जिससे कि आप अगर आप कोई स्टॉक बाइंग करने की प्लानिंग कर रहे हो और आपका कोई डाउट्स हो जो यहाँ से क्लियर हो जाए। अगर आपको कोई और भी डाउट्स रही हो इस स्टॉक से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगा। सो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। So thank you so much guys, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.